हलो दोस्तो, नमस्कार, कैसे आप लोग? उमीद करता हूं कि सब लोग अच्छे होंगे दोस्तो, आज का जो बिजनेस एडेन अउलती धमदार होने होगें दोस्तो धमदार इसलेकि उसका मैं चार रिजन बताउन गूँ दो तो आप नया नया इस बिजनेस में उत्र होगे तो भी दोस्तों हर मेना 70-80,000 रुपए अराम शे कमाई कर सकते दोस्तों को दूसरा रीज़न कम से कम जगा से यह बिजने शुरू होगा ठीकborg तता रेसला रीजयन बता रहूं दोस्तों जो इस बिजनेस में जो प्रोडक्ट आप तैयार करने वाले उन्हें दोस्तों लोगों को बहुत ज्यादा पसंदित प्रोडक्ट है और मार्केट में बहुत ज्यादा डिमेंडिंग का प्रोडक्ट है तो आप सोच लिजे मार्केट में ज्यादा डिमेंडिंग का प्रोडक्ट है तो लोगों को इतना पसंदित प्रोडक्ट है तो शेल हो गाई होगा कमाई हो गाई होगा ठीक है दोस्तो अब चवता पाइंट की बात कर रहा हूं दोस्तो यह बिजनेस आप गाउं शेहर कहीं से भी कर सकते हो कुछ फरक नहीं पड़ेगा बस इतना फरक है कि शेहर में लोग ज्यादा रहता है इसलिए आपका जो प्रोडक् आप खुद डिसाइड कर लिजिए यह बिजनेस आड़ा जबरस्त है या नहीं है अभी बात करेंगे दोस्तों वह इससे कौन से बिजनेस आड़े है दोस्तों जो 10-15,000 रुपे इंवेस्टमेंट करके बिजनेस शुरू करके आप हर मेने मिनिमम सतर से हसी हजार रुपे कम कमाई होने वाला कौन से ऑड़े हैं और यह बिजनेस कौन कर सकते और कहां से कर सकते इसके इन्वेस्टमेंट लगेगा प्राफीट कितना होगाना यह कहंगो के उपर आपका कितना profit होगा हर दिन का कमाई कितना मैने के कमाई कितना पूरे detail में discuss करेंगे दोस्तो इस एक युडियो में यह वीडियो आप आंद तक देखेंगे नब आपको कहीं भी डाउट में रहेगा यह business करना है तो फिर भी जहां पर आपको डाउट आथा है जो भी आपको मन पर सवाल आते हैं दोस्तों प्लीज मुझे कमेंट्स करना मत बूले दोस्तों और ये बिजनेस एड़े के जानका रिम आपको अच्छा लगा तो दोस्तों जरूर लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत बूले दोस्तों चलिए दोस्तों समझते पूरा डिटेल भशाय नहीं है दोस्तों मैं ने तीटेन तरीक़ा बताऊंगा तीन तरीक़ इसे आपको भी पता चाहिए दस सी पंद्रहजபो estabombी ये बिजनेस होता है या नहीं है जैसी कि दोस्तों आपके पास कुचtant अब दुकान लगा कि ये बिजनेस कर सकते हूआ उसके और पुराना ठेला गाड़े से भी ये बिजनेश शुरू किया जा सकता है, वैसे आप शुरू करोगे 10-15,000 रुपे में इन्वेस्टमेंट से आपका ये बिजनेश शुरू हो जाएगा, और चौता तरीका है दोस्तों, ठेला गाड़े रेंट पे भी मिलता है, ये एक दिन क रेंट का 50 रुपे से लेकर 60 रुपे लेता है, वैसे आप शुरू करोगे ना 5-10,000 रुपे में भी ये बिजनेश शुरू कर सकते हो, ये आपका बजेट के उपर डिपेंड है, आप ये बिजनेश कैसे शुरू करने वाले हो, और दोस्तों ये बिजनेश आपको करना है न ये एक बात का बहुत ध्यान रखना बहुत जरूरी है दोस्तों, जैसे कि ये location, location मतलब जगा आप कहां पे ले रहे हो, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, school, college का सामने हुआ, railway station के सामने, bus stop के सामने, cinema hall के सामने, और जो shopping mall के सामने हुआ, और ये market हुआ, बजार हुआ, बहुत ज़्यादा बीकेगा, तो ये जिसी बात है, दोस्तों, profit भी बहुत ज़्यादा होगा, लोगों को आना जाना जहां पर जाता है, वहां पर ये business शुरू करना बहुत जरूरी है, और ये business में कुछ 3-4 बात है, दोस्तों, याद रखना, मतलब बहुत जरूरी हो, ध् सजार उपए में मिलेगा, वह machine आपको local manufacturer, machine manufacturer से भी मिलेगा, या इंडिया मार्च भी मिलेगा, लेकिन ये machine नहीं है, तो भी आप एग रोल का business, बहुत ही आसान इसे कर सकते हो, इसमें कोई rocket science ने, और दूसरी बात है दोस्तों, ये business के लिए आपको एक license भी लगेगा, क्य के लिए FSSI license लगता है, लिकन पहले आप क्या कीजिए, without license से शुरू कीजिए, थोड़ा बहुत पैसा आने लगा, तो license लेना मत बुले, दोस्तों, license बहुत जरूर ये business के लिए, और ये जो product है, एक रोल का जो product है, market में बहुत ज्यादा demand है, लोग ना बहुत चाव के खा आपको profit margin double, triple है, तो मैं पूरा तरीका आपको आगे बताऊंगा, नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों, investment, मतलब लागत कितना लगेगे ये business आपको करना है, तो दोस्तों, लागत ही आपके उपर depend, आप machine लेने वाले हो या नहीं है, क्योंकि machine का rate ही 10,000 रुपे है, लेकिन बिना machine चे बहुत सारे लोग ये business करता है, आप भी कर से तो बहुत आसानी से, कैसे मैं आगे बताऊंगा आपको, ठीक है, बिना machine की बात कर रहा हूँ दोस्तों, इसके लिए दोस्तों, raw material, raw material का है दोस्तों, जैसे अंडा लेना पड़े आपको, आटा और मसाला इसाले, य बाकिये दोस्तों, गयास चुला हुआ, तवा हुआ, बांडे बरतन, ये सब मिला के आपको 10,000 रुपे ले लिजे, 15,000 रुपे में आपका business शुरू हो गया दोस्तों, ठीक है, अभी हम बात करेंगे तो बनाने का तरीका, ज़र आपको बनाना नहीं आते, तो अभी आज का जमाने में बहुत सारे हैं, मतलब यूटूब में बहुत सारे हैं, आप रेसिपी देख सकते हो, सिर्फ एग रूल का जो business का, एग रूल कैसे बनाना है, यूटूब में आप सर्च भी करोगे ना, बहुत लोग बहुत अलग अलग तरीके से, बहुत अलग अलग वेरिटी क एग रूल बनाता है, वो आपको पूरा रेसिपी, क्लियर आपका समझ में आ जाएगा, और आपको थोड़ा वो घर पे आप दो चार बार प्राक्टिस करोगे, तो आप परफेक्ट हो जाओगे, तो इसमें कोई racket science नहीं है, ठीक है, अब भी फिर भी मैं आपको ये एक वी झाल के झाल egyे एक वी एक वी उहीं है, वी मैं आपको ममादी करको अपको वी एक हो कान अपको मैं जापको, तो नची हो कह बंआ चको जोग़ाएगा करे दो यविए किन आपको झाल झाल अब भी बात करेंगे दोस्तों प्राफिट की आपको क्लियर समझ में आजागा बहुत डिटेल तरीकी से मैं बताऊंगा दोस्तों यह एक अंडा रिटेल रेट पे दोस्तों 6 रुपे में मिलता है दो अंडा आप लोगे तो 12 रुपे ठीक है 12 रुपे और आपको उसके उपर जो मसाला हुआ जो हाटा का पराटा हुआ यह सब मिला के 15 रुपे में एक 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 रुपे में बनके रेडी हो जाता है दोस्तों और एक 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 रुपे में चल रहा हूँ फिर भी 40 रुपे में एक बिखता है मतलब दो अंडे का जो एक रुपे में असानी से बिखता है यह कम से कम रेट है उससे जादा 50 है पूरा 80 रुपए तक है लिखने यहां पे मैंने 40 रुपए लेके चल रहा हूँ मतलब यह जी बात है दोस्तों एक एक रुल डबल अंड़ा का जो एक एक रुपए आपको बनाना है तो 15 रुपे आपका लागत लगा और वो एक रुपए का इसाब से एक मेने को गया दोस्तों 75,000 रुपे मैं यहाँ पे 70-80,000 रुपे की जो बात कर रहा था वो कैलकुलेट बरबर होगे दोस्तों एक मेने का 45,000 रुपे सिर्फ मैने एक दिन में 100 एग रुल की बात के हूँ दोस्तों बहुत जादा विखेगा और बहुत जादा आप बेचोगे 54,000 रुपे एक मेने कोई कमी नहीं दोस्तों आज का टाइल पे ठीक है दोस्तों आप सिर्फ 10-15,000 रुपे के इन्वेस्टमेंट्स से 75,000 रुपे कर सकते हो बहुत ही आसानी से तो यह बिजनेस आपको करना में कहां पे दिक्कत हो सकते हैं और जो भी आपके मन पे डौट ह अपके मन पे सवाल आता हैं यह बिजनेस आडे के जयानकारी को लेकर कमेंट्स करना मत बुलिए दोस्तों कमेंट्स के रिपले में जरूर दे दोंगा और बिजनेस आपको काईसा लगा अच्छा लगा तो बीमिलता हूं दोस्तों आई से यूनी कीका बेस्ट बिजनेस लेकर तब तक के लिए दूस्तों बन्ने वाद